हेलो दोस्तों, Learn EEE channel पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त जगदीश जोशी। दोस्तों इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं slip ring, split ring and commutator के बारे में। इस video को देखने के बाद आपको इन तीनों टॉपिक्स पर बिल्कुल आपका डाउट जो है वो क्लियर हो जाएगा और आपको पता लग जाएगा कि ये तीनों जो है वो किस तरीके से काम करते हैं। मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट ये रहेगी कि अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ आप हमारी वीडियोस पर लाइक ज़रूर किया कीजिए और आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती है इसको कमेंट के द्वारा आप हमें ज़रूर बताया कीजिए, क्योंकि आपके जो कमेंट्स रहते हैं वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं और आपके कमेंट्स से ही हमको पता लगता है कि आपकी डिमांड क्या है या फिर आपको किस टाइप की वीडियोस चाहिए। ठीक है, तो आपके अगर कोई भी क्वेरी रहती है, कोई भी डाउट रहते हैं या फिर अगर आप किसी टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहते हैं तो आप हमारी वीडियोस के नीचे कमेंट कर सकते हैं। हम आपके सभी कमेंट्स को पढ़ते हैं और कोशिश करते हैं कि आपके जो भी डाउट होते हैं वो वीडियो के थ्रू उनको सॉल्व किया जा सके। अब अगर हम इन टॉपिक्स पर डिस्कस स्टार्ट करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो ये slip ring और कम्यूटेटर या फिर Split Ring जो होते हैं ये दिखते कैसे हैं। सबसे पहले हम कम्यूटेटर की बात करें तो कम्यूटेटर देखिए कुछ इस टाइप का ये प्रैक्टिकली दिखता है। ठीक है, ये आर्मेचर की जो शाफ्ट होती है, आर्मेचर की शाफ्ट पे ये लगा होता है कम्यूटेटर एंड इस पे, इस कम्यूटेटर पे ये बुशेस लगे होते हैं। ये ब्रुश होते हैं, कार्बन बुश है हमारे, ये कार्बन के या फिर स्टील के या फिर कॉपर के भी होते हैं, ये बुशेस लगाए जाते हैं। ये बुशेस लगाने का मेन मकसद जो होता है, ये बाहर की जो हम सप्लाई जो देते हैं उस सप्लाई से कम्यूटेटर सप्लाई कलेक्ट करता है इन बुशेस के थ्रू और उसके बाद ये आर्मेचर को सप्लाई फॉरवर्ड कर देता है। अब देखिए कम्यूटेटर क्या होता है, कम्यूटेटर जो होता है वो एक रोटेटिंग यानी कि किसी भी रोटेटिंग पार्ट्स को अगर हमने इलेक्ट्रिकल सप्लाई से कनेक्ट करना है तो उसके लिए हमें वहाँ पे कम्यूटेटर लगाना पड़ता है या फिर Slip Ring लगाना पड़ता है या फिर Split Ring जो है वो लगाना पड़ता है, ताकि हम उस रोटेटिंग पार्ट को इलेक्ट्रिकल सप्लाई दे सकें। इनका मेन पर्पस यही होता है। उसके बाद अगर हम बात करें Slip Ring की तो Slip Ring भी आर्मेचर में ही इस्तेमाल किए जाते हैं और इनको भी इलेक्ट्रिकल सप्लाई देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और अगर हम Split Ring की बात करें तो Split Ring भी हमारी सप्लाई देने के लिए या सप्लाई लेने के लिए इस्तेमाल इनका किया जाता है। अब अगर हम बात करें, ये तीनों का काम एक ही है लेकिन इन तीनों को हम अलग-अलग जगह पे यूज़ करते हैं। अगर हम बात करें Slip Ring की तो Slip Ring को हम एसी सप्लाई के लिए इस्तेमाल करते हैं। अगर हम बात करें Slip Ring इंडक्शन मोटर की तो Slip Ring इंडक्शन मोटर में आ, मोटर को एसी सप्लाई देने के लिए स्लिप रिंग्स का इस्तेमाल किया जाता है। सेम इस टाइप के ही बुश यहाँ पे लगे होते हैं, यानी कि एक बुश यहाँ पे होगा, एक बुश यहाँ पे होगा और एक बुश यहाँ पे होगा। ये तीनों के तीनों बुशेस से हमारी इलेक्ट्रिकल जो वाइंडिंग जो होगी वो वाइंडिंग कनेक्ट होगी और इस तरीके से आर्मेचर को या रोटर को सप्लाई दी जाएगी।
लेकिन अगर आर्मेचर डीसी मोटर की बात करते हैं हम, तो डीसी मोटर में Split Ring लगा होता है। Split Ring को का जो सेगमेंट होता है, Split Ring के सेगमेंट को ही हम कम्यूटेटर बोलते हैं। अगर बहुत सारे Split Ring अगर लगे होंगे तो वो मतलब Split Ring का अरेंजमेंट ही हमारा कम्यूटेटर होता है। अब अगर हम बात करें यहाँ पे देखिए Split Ring की, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं इसका जो DC Generator जो होता है वो किस तरीके से ये जो है वो slip Ring या Split Ring या commutator कह लीजिए आप, वो किस तरीके से काम करते हैं, किस तरीके से ये लगे होते हैं। अब ये मान के चलते हैं हम जो ये दो पोल्स मैंने आपको मैग्नेट के दिखा रखे हैं, ये मोटर की बॉडी है और इसके अंदर जो है ये आर्मेचर रोटेट कर रहा है। यहाँ पे मैंने आपको अलग अलग दिखा रखा है, यहाँ से मैंने काट के इसको अलग कर दिया। अब ये आर्मेचर जब इसमें रोटेट करता है तो आर्मेचर के साथ ही शाफ्ट भी लगी होती है। यहाँ पे देखिए शाफ्ट है इसकी, ये शाफ्ट भी लगी होती है और शाफ्ट के साथ ही यहाँ पे देखिए Slip Ring लगे हुए हैं। ये जो Slip Ring होते हैं ये जो इसकी शाफ्ट में लगे होते हैं, ठीक है, आर्मेचर की शाफ्ट में ये Slip Ring लगे होते हैं, या फिर कम्यूटेटर कह लीजिए या फिर आप कह लीजिए जो हमारे Split Ring जो होते हैं वो ये आर्मेचर की शाफ्ट में लगे होते हैं, लेकिन आर्मेचर से बिल्कुल इंसुलेटेड रहते हैं, ठीक है, आर्मेचर से कनेक्टेड नहीं होते हैं, सिर्फ मैकेनिकली कनेक्ट होते हैं लेकिन इलेक्ट्रिकली ये बिल्कुल भी कनेक्ट नहीं होते हैं, इंसुलेटेड रहते हैं, एक दूसरे से भी इंसुलेटेड रहते हैं और इसकी शाफ्ट से भी इंसुलेटेड रहते हैं। अब जब क्या होता है कि जैसे ही हमारा आर्मेचर रोटेट करता है तो उसके साथ ही हमारे Slip Ring, commutator या फिर Split Ring ये भी रोटेट करते हैं, और इसके साथ ही ये जो है ये बुशेस है, ठीक है, ये बुश लगे हुए हैं यहाँ पे जो कि Slip Ring को सप्लाई देने का काम करते हैं या फिर इससे सप्लाई लेने का काम करते हैं, ठीक है। इन बुशेस का काम या तो इलेक्ट्रिकल सप्लाई मशीन को देना होता है या फिर इलेक्ट्रिकल सप्लाई मशीन से लेना होता है। अब अगर हम बात करें कि इनमें डिफरेंस क्या है, Slip Ring तो हमने बात कर लिया, इनको हम एसी मोटर या फिर एसी Generator में हम इसके अल्टरनेटर में हम इनका इस्तेमाल करते हैं, या अगर हम ठीक है, और इस या फिर Split Ring जो होता है, Slip Ring और Split Ring में डिफरेंस क्या है, क्योंकि Split Ring जो होता है, Split Ring का सेगमेंट मतलब कि इनका जो अरेंजमेंट जो है वही हमारा कम्यूटेटर कहलाता है। अब अगर हम बात करें Split Ring की, तो Split Ring जो है वो हमारा, अगर हम इसको DC Generator में यूज़ कर रहे हैं तो ये DC Generator में हमको डीसी आउटपुट देता है, और अगर हम इसको डीसी मोटर में यूज़ कर रहे हैं तो डीसी मोटर में डीसी इनपुट देने के बाद ये हम ये मोटर को एसी आउटपुट देता है, ठीक। अब देखिए डीसी सप्लाई जो है वो डीसी सप्लाई जनरेट नहीं की जा सकती, क्योंकि फैराडे का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन जो है वो डीसी पे वर्क नहीं करता है। तो इसीलिए होता क्या है कि जो DC Generator जो होता है, DC Generator में जब इलेक्ट्रिकल जन, मतलब कि इलेक्ट्रिकल एनर्जी जो जनरेट होती है वो अल्टरनेटिंग होती है। अल्टरनेटिंग होने के बाद जब उसमें हम Split Ring जो ये लगे होते हैं ये क्या काम करते हैं, उस एसी सप्लाई को डीसी में कन्वर्ट करके हमको डीसी आउटपुट देते हैं। तो इसलिए हमको DC Generator से डीसी आउटपुट मिलता है। अगर हम इसको DC Generator में यूज़ कर रहे हैं तो ये हमको डीसी आउटपुट देगा, लेकिन अगर हम इसको dc motor में यूज़ कर रहे हैं तो उस केस में क्या होगा, इसको जब हम डीसी सप्लाई देंगे तो ये मोटर को एसी आउटपुट देगा, ठीक है, यानी कि मोटर की वाइंडिंग को एसी सप्लाई देगा। क्योंकि जो वाइंडिंग्स जो होती है, जो अगर हम डीसी मोटर की बात करें तो वो भी अंदर उसका जो ईएमएफ इंड्यूस होगा वो एसी होगा, ठीक है। वो क्योंकि जो फराडे का जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, वो डीसी पे वर्क नहीं करता है, वो एसी पे वर्क करता है, ठीक है। तो सेम इसी तरीके से अगर हम बात करते हैं कि एसी और डीसी की, तो यहाँ पे देखिए जो Slip Ring, अगर वाइंडिंग के दोनों सिरे अगर एक ही सेगमेंट पे लगे हुए हैं तो जो आ, जो सप्लाई जो होगी हमारी वो अल्टरनेटिंग होगी, क्योंकि जब इसके जब ये रोटेट होगा तो रोटेट होते टाइम आधी साइकिल इसकी पॉजिटिव में रहेगी और आधी साइकिल जो होगी वो नेगेटिव में रहेगी, ठीक है। जब ये रोटेट करेगा तो, तो उस टाइम पे क्या होगा, जो हमारी सप्लाई जो होगी, जो साइन जो वेव फॉर्म जो होगी वो अल्टरनेटिंग होगी। लेकिन अगर हम स्प्लिट फेज की बात करते हैं तो स्प्लिट फेज में दोनों वाइंडिंग के, यानी कि वाइंडिंग के दोनों सिरे एक ही सेगमेंट में होने की वजह से जो हमारे सप्लाई जो मिलेगी वो डीसी मिलेगी, यानी कि मतलब डायरेक्ट सप्लाई मिलेगी, डायरेक्ट करंट हमको मिलेगा, जिसके वजह से हमको जो आउटपुट जो मिलता है वो प्योर डीसी मिलता है। सेम इसी तरीके से अगर हम इसको डीसी सप्लाई देते हैं तो ये अंदर आउटपुट में जो इसकी वाइंडिंग को, आर्मेचर की वाइंडिंग को एसी आउटपुट देता है, जिसकी वजह से हमारी जो मोटर जो है वो वर्क करती है। ओके गाइस, तो ये जो वर्किंग था और ये जो डिफरेंस है स्प्लिट फेस और Slip Ring या फिर कम्यूटेटर में, और जो Split Ring जो होती है, Split Ring का ही अरेंजमेंट हमारा कम्यूटेटर होता है। सेम कम्यूटेटर का भी सेम काम होता है, इसमें भी सेगमेंट बने होते हैं और हर एक सेगमेंट एक दूसरे से इंसुलेटेड रहता है और पूरा का पूरा कम्यूटेटर जो है वो शाफ्ट के साथ लगा होता है और शाफ्ट के साथ भी इंसुलेटेड रहता है, ठीक है। तो I hope कि आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा और ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और आपको पता लग गया होगा slip ring, split ring and commutator में क्या क्या डिफरेंस है और क्या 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 काम है इनका। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए, आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं, वेबसाइट का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप गूगल पे भी टाइप कर सकते हैं W W W dot learn EEE dot com. अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बगल में बेल आइकॉन है उसे ऑन, उसे भी ऑन कर लीजिए ताकि आपको हमारी सभी न्यू वीडियोस का नोटिफिकेशन लगातार मिलता रहे। ओके गाइस, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, जल्द मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।